नवस्कार दोस्तों में जल मैं आपका एक पर फिर से स्वागते और एक नई वीडियो के साथ तो फिर बिना इंटो में टाइम वो इसके वीडियो में आगे बढ़ते हैं देन लेट स्टार्ट और उसी कमेंट की रिपले देनी के लिए मैंने सुचा क्यों ना इसके ओपर एक वीडियो बना दिया जाए ताकि इस वीडियो की मदद से किसी और का भी हेल्प हो जाए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ते हैं सो मास 830L इस माल्टिमीटर में R23, R24 और R26 यह तीनों की तीनों SMD रेजिस्टेंस है और R26 में जो रेजिस्टेंस यूज क्या गया है उसकी वैलू है 220 किलो ओम्स तो चलिए सबसे पहले इसका एक बार वैलू चेक कर लेते हैं माल्टिमीटर से सो यहाँ पर आप देख सकते हो R26 की वैलू 219 किलो ओम्स शो कर रही है और R26 रेजिस्टेंस की SMD कोड है 224 और आप R23 रेजिस्टेंस की वैलू चेक करेंगे और इसकी वी वैलू है 220 किलो ओम्स तो चलिए एक बार इसकी वी वैलू चेक कर लेते हैं सो यहाँ पर आप देख सकते हो 220 किलो ओम्स शो कर रही है और इस रेजिस्टेंस के भी SMD कोड है 224 और आब R24 की बारी और इस रेजिस्टेंस की वैलू है 10 ओम्स तो चलिए एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं और इस resistance की value को check करने के लिए हम multimeter को बाजार range पे set कर लेंगे क्योंकि इस range पे ही हमें इस resistance की value show कर देगी यहाँ पर आप देख सकते हो resistance की value 10 ohms show कर रही है और इसलिए multimeter में एक beep sound भी हो रही है और इस resistance की SMD code है 01X okay guys thanks for watching my video if you like my video then please share it and subscribe my channel thank you